अगर आपको अपने बैंक के अकाउंट से पैसे निकालने हैं तो पैसे निकालने के लिए भरना होगा। उस फॉर्म के बारे में हम लोग देखेंगे और उसको भरेंगे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। ये सेविंग बैंक विड्रॉवल फॉर्म है। इस फॉर्म की मदद से हम लोग पैसे की निकासी करेंगे अपने अकाउंट से।
सेविंग अकाउंट से अगर आपको पैसे निकालने होंगे तो आप सेविंग बैंक विड्रॉवल फॉर्म को फिल करेंगे। आपके स्क्रीन के सामने जो फॉर्म दिख रहा है saving bank withdrawal form, same वही फॉर्म है। आज हम इसको भरना सीखेंगे कि कैसे हम इसको फिल करेंगे ताकि बैंक से जो मेरा सेविंग अकाउंट है उससे हम पैसे निकाल सकें। इसको निकालने के लिए ज़रूरी है कि इस फॉर्म का इस्तेमाल आप अपने होम ब्रांच पर ही कर सकते हैं। किसी और भी ब्रांच में अगर आप इस फॉर्म को भर के देंगे तो आपको पैसा नहीं मिलेगा। इस बात को आप ध्यान रखें कि सेविंग बैंक विड्रॉल फॉर्म का उपयोग केवल और केवल आप अपने होम ब्रांच में कर सकते हैं, यानी जिस ब्रांच में आपका अकाउंट है। इस फॉर्म को फिल करते समय आपको तीन चीज़ों की ज़रूरत होगी। सबसे पहला आपका कौन सा ब्रांच है, दूसरा ज़रूरत पड़ेगा आपका कौन सा अकाउंट है, अकाउंट नंबर, और तीसरा ज़रूरत पड़ेगा कि अकाउंट नंबर किसके नाम से है। ये तीनों जानकारी आपको पासबुक से मिल जाएगी। तो अब इस फॉर्म को हम भरते हैं। पहले आप यहाँ देखेंगे तो डेट है, डेट आज का डेट है चौदह चार दो हज़ार बाईस, तो हमने यहाँ पे मेंशन किया। ब्रांच, हमारा ब्रांच है मेन ब्रांच रांची, तो हमने यहाँ मेन ब्रांच रांची लिखा। मुझे राशि, कितनी राशि चाहिए, तो मुझे टेन थाउजेंड यानी दस हज़ार रुपये चाहिए, तो मैंने यहाँ अंग्रेज़ी में टेन थाउजेंड ओनली लिखा और हिंदी में भी दस हज़ार मात्र लिखा। आपको जो अच्छा लगे, इंग्लिश में अच्छा लगे तो इंग्लिश में लिखेंगे, और अगर हिंदी में भी लिखना हो चाहते हैं तो हिंदी में भी लिख सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। और यहाँ आपको अंक में लिखना, अंक में लिखने का तरीका ये रहेगा, दस हज़ार के बाद एक लंबा निशान खींचना और डैश करना है ताकि कोई भी एक ज़ीरो बढ़ा ना सके। अब यहाँ पर आपको मेंशन करना है अपना अकाउंट नंबर। चूँकि यहाँ पर मेरा जो अकाउंट नंबर था उसको हमने लिखा और बाकी जो खाली बॉक्स था उसको हमने काट दिया। ठीक इसी प्रकार आप भी भरेंगे। अपना अकाउंट नंबर भरने के बाद जो भी खाली बॉक्स बच जाएगा उस पर डैश का निशान लगा देंगे। फिर यहाँ है खाता धारक का हस्ताक्षर, सबसे महत्वपूर्ण है, जैसा साइन आप अकाउंट खुलवाते समय किए हैं सेम वैसा ही साइन यहाँ पर करेंगे। हमने अपना साइन किया है, आप अपना करेंगे। नीचे खाता धारक का नाम, लेकिन यहाँ स्पेस बहुत कम है, इसलिए स्पेस कम होने के कारण हमने अपना नाम मोहन कुमार नीचे लिखा है। अगर आपका नाम यहाँ भी नहीं अटेगा तो आप ऊपर फॉर्म के ऊपर लिख सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है।
अब जो नीचे वाला चीज़ है वो ऑफिस यूज़ है, तो इसको हमें नहीं भरना। बस इतनी बेसिक सी जानकारी भर के हमको बैंक के जो काउंटर है उस काउंटर पर देना है और हमें पैसा मिल जाएगा। और हमारा पैसा जो हमें चाहिए वो हमारे अकाउंट से कट के जो भी काउंटर पर बैठा हुआ कैशियर होगा वो हमें दे देगा। अगर वीडियो आपको इंफॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे और कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करें, हम कमेंट का ज़रूर जवाब देंगे। और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। पूरे वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।